हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आपके लिए हमने यूपी पुलिस और एसएससी जीडी के लिए जो स्पेशल बैच स्टार्ट किया है उसकी एक क्लास लेकर आया हूं। आज की क्लास जो किससे संबंधित होने वाली है दोस्तों, ये मैथ्स ऐप से संबंधित होने वाली है, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और एलसीएम या एचसीएफ आप इसे बोल सकते हैं। और क्लास में अगर देख लिया जाए तो दूसरा लेक्चर है। तो क्लास का अगर फॉर्मेट के बारे में बात की जाए तो क्लास है आपकी, ये क्लास दो टाइप में डिवाइड, एक तो बेसिक है दोस्तों और एक है आपकी लेक्चर में, ठीक है ना। तो अगर देख लिया जाए तो बेसिक की भी दो क्लास है इसकी और लेक्चर की भी दो ही क्लास होंगी और आज इसकी ये क्लास समाप्त हो जाएगी। और अब ये दोस्तों अगर देख लिया जाए तो बेसिक टू एडवांस है। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों आप इसकी जो बेसिक क्लास है वो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि बेसिक क्लास के थ्रू आपको ईजिली समझ सकते हो कि कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं और किस तरीके से उन्हें सोल्व करना है। तो इन सभी क्वेश्चनों को, ठीक है ना, आज देखते हैं और सोल्व करते हैं दोस्तों, और ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा खास होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो ये है आज का विचार। आज का विचार क्या है दोस्तों, आपकी ताकत आपकी कमजोरियों से ही आएगी। ये बात सच है दोस्तों, जितना आप किसी चीज़ से डरते रहोगे इतना ही आप और कमज़ोर बनते चले जाओगे। अगर आपको ताकतवर बनना है, अपनी ताकतों को, ताकत को अच्छी तरह से समझना है, तो आपको अपनी कमजोरियों पर ध्यान देना होगा। क्या आपकी कमजोरियां हैं, तो आपको सबसे पहले तो अपनी कमजोरियां जाननी होगी, ठीक है ना। जैसे ही आपको आपकी कमजोरियां पता लग जाएंगी उसके बाद आपको काम करना होगा अपनी कमजोरियों पर। कमजोरियां दूर करने के बाद आपके अंदर ताकत आ जाएगी और आप अच्छे से, यानी देख लिया जाए जिस तरह से किसी स्टूडेंट को मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है तो मैथमेटिक्स के भी ऐसा नहीं कि सारी मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम होगी, उसके कुछ बेसिक पॉइंट होंगे, वे पॉइंट आपको देखने होंगे जिसमें आपको प्रॉब्लम है। उन प्रॉब्लम को दूर कीजिए, उसके बाद आपका सिलेक्शन तय है। तो चलिए दोस्तों करते हैं शुरुआत। और एक चार्ट बनाया गया, इस चार्ट के थ्रू क्या बताया गया है, इस चार्ट के थ्रू आपको बताया ये गया है दोस्तों कि ये जो डिपार्टमेंट है, इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर ये चैप्टर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको मिलता है, ठीक है ना। चलिए तो आज शुरुआत करते हैं, ये पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। और बेसिक तो आज इसके बारे में नहीं होगी क्लास, क्योंकि बेसिक आप पहले ही देख चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है ना। जो भी कोई प्रॉब्लम है अब आप यानी या तो आपको क्लास दोबारा रिपीट करनी होगी, अदरवाइज ठीक है आपको स्पेशली कमेंट करके बताना होगा सर इसमें प्रॉब्लम है, अब आप इसे सोल्व कर दीजिए, तब जाकर इसकी प्रॉब्लम का समाधान होगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। तो यहाँ पे अगर देख लिया जाए, ये बारह है, ये अट्ठारह है, ये छत्तीस है और ये है पैंतालीस। यहाँ पे कहा क्या गया, पहले लघुत्तम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे बारह, अट्ठारह, छत्तीस, पैंतालीस से विभाजित कर जाने पर आठ, चौदह, बत्तीस, इकतालीस शेष बचे। आठ, चौदह, बत्तीस, इकतालीस शेष बचे। आठ है तो चार, यहाँ से भी चार, यहाँ से चार और यहाँ से चार, ठीक है। तो अगर सेम मिला LCM तो अब आपके पास बची ये वैल्यू वैल्यू, ठीक है ना। जस्ट वेट, ये वाली वैल्यू है हमारे पास। तो इस वैल्यू का क्या करना होगा आपको, यहाँ पे लेना होगा इसका LCM, और LCM मिल जाएगा इसका कितना मिलेगा, ध्यान दीजिएगा एक सौ अस्सी, हाँ ठीक रहेगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी LCM है। अगर शेष अलग अलग है तो करना क्या होता है, एक सौ अस्सी माइनस के चार, तो वो संख्या क्या थी, एक सौ छिहत्तर आपकी वो संख्या थी, ठीक है ना। तो आपका आंसर रहा वन सेवेंटी सिक्स, तो ऑप्शन सी ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं पंद्रह सौ और दो हज़ार के बीच वह कौन सी संख्या है जो छत्तीस और एक सौ दो से विभाजित होगी। कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो जाहिर सी बात है पहले तो आपको छत्तीस और एक सौ दो का लेना होगा LCM, ठीक है ना। जैसे ही इनका LCM लोगे आप, तो LCM लेने के बाद आपको क्या मिला, LCM देख लीजिए पहले तो उसका LCM रह जाएगा छः सौ बारह, ठीक है। अगर छः सौ बारह से स्टार्ट करे जा तो इनके बीच में वह संख्या, मतलब एक ही संख्या होगी इनकी बीच की जो भी हो सकती है, तो यानी छः दूनी बारह और तीन, तीन का मल्टीपल, जो भी इसकी तीन की मल्टीपल रहेगी वही इनके बीच की संख्या होगी। ये हो गया छः, ये तीन, छत्तीस, अट्ठारह, तो कौन सी संख्या रहेगी आपकी, ये, ठीक है ना, अट्ठारह छत्तीस आपकी संख्या रहेगी। तो जस्ट वेट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी देखते हैं। यहाँ पे क्या कहा गया, दस पंद्रह बीस से पूर्णतः विभाजित चार अंकों की महत्तम संख्या कौन सी है। दस, पंद्रह और बीस। सबसे पहले तो आपको दस, पंद्रह और बीस इन सब का लेना होगा आपको LCM. क्या लेना होगा, LCM. तो जैसे ही आप इनका LCM लोगे तो LCM तो इनका साठ मिल जाएगा, ठीक है ना। तो चार अंकों की, चार अंकों की महत्तम संख्या, महत्तम है तो बड़ी से बड़ी, तो जाहिर सी बात है अब चार अंकों की ये रही बड़ी से बड़ी संख्या, और साठ से इसे करना होगा आपको डिवाइड। जब साठ से इसे डिवाइड करोगे तो क्या मिलने वाला है आपको, ठीक है ना। या अदरवाइज आप <clears throat> चलिए करते हैं डिवाइड, ये साठ, तो यहाँ कितना मिला, यहाँ पर नाइन थ्री, ठीक है, फिर नाइन उठा लिया सिक्स टाइम तो थ्री सिक्स जीरो, फिर यहाँ पे नाइन थ्री, फिर नाइन, ये भी सिक्स टाइम, तो ये होगा सिक्सटी सेवन। इससे ज़्यादा चलाओगे तो ज़्यादा हो जाएगी वो, तो कितनी होगी, साठ गुना one six seven one six six, तो इसकी मल्टीप्लाई करने के बाद नौ नौ ज़ीरो साठ। तो अगर देख लिया जाए ये रहेगी आपकी संख्या, ठीक है ना, क्या रहेगी, ये संख्या रहेगी आपकी। तो कौन सा आंसर है, कौन सा आंसर है आपका ये, कौन से वाला, बी ऑप्शन आपका ठीक है। तो यहाँ पे भी एक क्वेश्चन है, इसे भी करना है। वह चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो बारह, पंद्रह, अट्ठारह, सत्ताईस से प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित हो, ठीक है, बारह, पंद्रह, अट्ठारह और सत्ताईस। अभी सबसे पहले तो ये जो वैल्यू आपको दी गई इनका लेना होगा आपको क्या, LCM, ठीक है ना, क्या लेना होगा आपको, LCM. तो अगर इनका LCM देखते हैं तो क्या रहेगा LCM, ये आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना होगा, ठीक है ना। LCM रहने वाला है इसका पाँच सौ चालीस अट्ठारह तेरह चौवन, ठीक है सर। तो अगर पाँच तिया चालीस यहाँ तक, अब चार अंकों की बड़ी से बड़ी थी तो पाँच सौ चालीस से जब आप इसे डिवाइड करोगे, किसे डिवाइड करोगे, नौ नौ नौ, ठीक है ना। तो तकरीबन ये देख लिया जाए तो एक बार पाँच सौ चालीस, यहाँ से जीरो घटा दिए नौ, और यहाँ से पाँच, यहाँ से चार, फिर नौ, आठ बार, तो आठ अट्ठारह चला, तो कितना चला अट्ठारह, तो अट्ठारह और पाँच सौ चालीस की मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस ये आपका रहा आंसर जीरो, अट्ठारह दून छत्तीस बहत्तर सात, अट्ठारह पे नब्बे और नब्बे सात सत्तानवे, तो नाइन्टी सात हज़ार नौ सौ बीस। तो कौन सा रहा आपका आंसर, इसका भी आंसर बी है। तो यहाँ पर भी देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करना है आपको, ध्यान दीजिए। पाँच घंटे एक साथ बजना प्रारंभ होती है, ठीक है ना, तो पाँच घंटियाँ एक साथ बजना प्रारंभ होती है। वह तीन छः नौ बारह सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। कितने कितने, तीन छः नौ और बारह के अंतराल पर बजती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो छत्तीस मिनट में वे एक साथ कितनी बार बजेंगी? तो सबसे पहली बात तो आपको ये याद रखनी कि क्या वे छत्तीस मिनट से ही स्टार्ट हुई थी, ठीक है ना। सबसे पहला पॉइंट होता है मेन ये समझने का यहाँ पर क्वेश्चन का कि क्या वे छत्तीस मिनट से ही स्टार्ट हुई थी। अगर वे उसी मिनट से स्टार्ट हुई तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। अगर वो उसी मिनट से स्टार्ट हुई थी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अगर वो उस मिनट से नहीं स्टार्ट हुई फिर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम होगी आपको, ठीक है ना। तो कोई प्रॉब्लम नहीं, स्टार्ट करते हैं दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों, अच्छा एक बात हो रही है यहाँ पे स्टार्टिंग स्टार्टिंग वाली वैल्यू को जीरो नहीं मानना है। ज़्यादातर इस क्वेश्चन में बच्चे वही गलती करते हैं, जैसे तीन छः नौ बारह और पंद्रह। सबसे पहले आप इनका लोगे एलसीएम, क्या लोगे? एलसीएम। एलसीएम आ जाएगा तकरीबन इनका एक सौ बीस, एक सौ बीस सेकंड है ये, तो मिनट कितनी बन जाएगी? इसका मिनट का मतलब अगर देख लिया जाए तो यहाँ पे ये मिनट बन जाएगा कितना? दो मिनट। कितना? दो मिनट। और है हमारे पास कितना? छत्तीस, तो छत्तीस बटे दो प्लस एक, तो अट्ठारह तो एक हुआ और एक ये, सॉरी दोस्तों इसका एलसीएम नौ से नहीं कटा, गलत हो गया दोस्तों। एलसीएम इसका ना कितना रहेगा? एक सौ अस्सी ज़्यादा ठीक रहेगा, ठीक है ना। कितना रहा? वन एट्टी। अगर वन एट्टी रहा तो वन एट्टी ये सेकंड में था ना अभी, तो इसे तीन मिनट बोल दोगे आप। अगर ये तीन मिनट है तो यहाँ पर कितना था? छत्तीस बटे तीन प्लस एक, करना वही था जो आपको पहले करना था। तो कितना हुआ? ये हुआ था बारह एक तेरह, तो तेरह मिनट के गैप पर वो दोबारा बजेगी, कितना? तेरह मिनट। तो ऑप्शन कौन सा है? ए ऑप्शन ठीक है, ठीक है ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो एक क्वेश्चन और करना है यहाँ पे। तीन घंटियाँ एक साथ ग्यारह बजे प्रातः बजती हैं, वे क्रम से बीस मिनट, तीस मिनट और चालीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं। तदनुसार दोबारा में एक साथ किस समय बजेगी? तो यह है बीस, तीस और चालीस, ठीक है ना, बीस, तीस और चालीस। यहाँ पर अगर देख लिया जाए कितने से डिवाइड करोगे आप, दस से डिवाइड कर दीजिए। खैर इसका एलसीएम ही तो लेना है, एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम क्या रहेगा, इस सारी वैल्यू का एलसीएम लिया आपने, एलसीएम रहेगा इसका एक सौ बीस, कितना, एक सौ बीस, हम्म ठीक है। तो चालीस मिनट के अंतराल पर बजती है, तो एक सौ बीस की अगर बात की जाए तो एक सौ बीस से कितने, कितना बना, एक सौ बीस ये मिनट है दोस्तों, कितनी है ये मिनट। अगर ये मिनट है तो मिनट को कितने घंटे में कन्वर्ट होगा, दो घंटे में, ठीक है। दो घंटे के बाद बजेंगे ग्यारह दो एक बजे। क्या टाइम रहेगा आपका, एक बजे का समय रहेगा।
तो यहाँ पर भी ये क्वेश्चन दिया गया है, इस क्वेश्चन को भी ऐसे ही सोल्व करना है आपको। तो कैसे सोल्व करोगे इस क्वेश्चन को? यहाँ पे दिया गया है आपको, एक मिनट दोस्तों, क्या दिया गया है यहाँ पर, चौबीस, छत्तीस और चौवन, ठीक है ना। और दस पंद्रह पे वो पहले बजी थी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इसका लेना है सबसे पहले तो आपको एलसीएम। एलसीएम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बैठेगा, बट आपको ट्राई तो करना होगा। अगर एलसीएम आप लोगे, इसका एलसीएम रहेगा दो सौ सोलह। क्या रहेगा? दो सौ सोलह। और ये क्या है? ये है सेकंड। सेकंड है तो कन्वर्ट किस में करना होगा? मिनट में। तो मिनट कितनी हो जाएगी ये? छत्तीस अट्ठारह, यानी तीन मिनट। और कितना रह जाएगा? एक सौ अस्सी तो ये रहा, तीन मिनट और उसके बाद छत्तीस सेकंड। तीन मिनट छत्तीस सेकंड के अंतराल के साथ फिर वो एक बार बजेंगी। वैसे दोस्तों इसमें घंटी नहीं है, वो रंग बदलेंगी, तो आपको ऐड करना होगा। कितना ऐड करना है? यह है दस पंद्रह तीन छत्तीस, यहाँ पर छत्तीस, यहाँ पर अट्ठारह और यहाँ पर रहा दस। तो दस बज के अट्ठारह मिनट और छत्तीस सेकंड पे वो दोबारा एक साथ फिर बजेंगी, सॉरी जलेंगी दोस्तों में। अच्छा, निम्नलिखित में से वह छोटी सी छोटी संख्या कौन सी है जो पाँच छः सात से विभाजित करने पर तीन शेष प्राप्त हो? तो अब क्वेश्चन जो है दोस्तों, इनका लेना होगा एलसीएम। और ये डबल डिवाइडर वाले मिले, जैसा आपको बताया था मैंने, डबल डिवाइडर कैसा है, देखो नाइन से भी डिवाइड हो रहा है। तो डबल डिवाइडर वाले क्वेश्चन किस तरह से करने थे, वो क्वेश्चन करने थे आपको कैसे, वो करने थे दोस्तों आपको किस तरीके से, एक कांस्टेंट मानने के बाद। तो सबसे पहले तो आपको पाँच छः सात और आठ इन सब का क्या लेना होगा, एलसीएम। ये लीजिए, ले लेते हैं अभी। इसका जब एलसीएम लोगे तो एलसीएम कितना मिला इसका, तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रहेगा, पाँच चार जीरो ये रहेगा इसका एलसीएम, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। दोबारा कर देते हैं सोल्व। यहाँ पे वैसे भी ये दोबारा करना भी था क्योंकि यहाँ पे ये दोस्तों एलसीएम गलत हुआ था आपका। इसका जो एलसीएम रहेगा, इसका एलसीएम आठ सौ चालीस रहेगा दोस्तों। कितना, तो कैसे लिखोगे आप, आठ सौ चालीस के प्लस तीन, ठीक है ना। अब नौ से डिवाइड करना है, नौ से इस सारी वैल्यू को तो डिवाइड नहीं कर पाओगे, तो सबसे पहले नम नम इक्यासी, फिर नौ ते सत्ताईस, ठीक है ना। तो तीन के प्लस तीन बचा अब आपके पास। अच्छा ये कैसे बचा, ये बचा शेष के बाद इस वाली वैल्यू को, जो ये वैल्यू है आपके पास, ये इसे डिवाइड किया आपने नौ से, ठीक है ना, तब ये शेष बचा। अब इस इसकी वैल्यू पुट करनी है आपको, यहाँ पे के की वैल्यू दो रख दी, तीन दूनी छः, तीन नौ, ठीक है ना, कितना बना है नौ। तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो नौ, तो नौ की वैल्यू ऐसे ही, अब दो रखा के की वैल्यू, तो संख्या क्या रहेगी यहाँ पर रख दीजिए, कैसे, आठ सौ चालीस गुना दो प्लस तीन, तो सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ तिरासी आपका आंसर बना, ये बना सोलह सौ तिरासी, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो सोलह, अट्ठारह, बीस, पच्चीस से भाग देने पर शेषफल चार देती है, ठीक है, लेकिन जब वह संख्या सात से विभाजित हो जाती है तो शून्य शेषफल देती है। तो वही है, सेकंड डिवाइडर वाली है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो सोलह, अट्ठारह, बीस और पच्चीस, इसे करना है आपको डिवाइड, इसका लेना है LCM। LCM क्या रहेगा ये आपको ध्यान में रखना होगा, LCM काफ़ी बड़ा रहेगा, अट्ठारह छत्तीस सौ पच्चीस चौक सौ, हाँ ठीक है दोस्तों, इसका आंसर रहेगा छत्तीस सौ। LCM क्या रहा छत्तीस सौ, ठीक है ना। LCM अगर छत्तीस सौ रहा तो क्या संख्या बनेगी आपकी, छत्तीस सौ के प्लस चार। डिवाइड करनी है सात से, तो सात से डिवाइड करने के बाद जो शेष बचा सात पंजे पैंतीस, सात कम सात, सात चौक अट्ठाईस, तो दो बचा, दो के प्लस चार। अब ऐसी वैल्यू रखनी है जो सात से डिवाइड हो जाए, तो यहाँ पे के की वैल्यू छः रख दीजिए, छः दूनी बारह, के की वैल्यू क्या रख दीजिए छः, छः दूनी बारह और नहीं दोस्तों पाँच रख दीजिए, क्या रख दीजिए पाँच, तो पाँच दूनी दस, चार चौदह, ठीक है पाँच ठीक है, तो आपका आंसर बन जाएगा छत्तीस सौ गुना पाँच प्लस चार, ठीक है ना। अब इसकी मल्टीप्लाई जैसे ही कर दोगे आप तो करने पर क्या मिल जाएगा आपको अट्ठारह हज़ार और चार ये भी है, ये रह जाएगा, है ऑप्शन में, हाँ ऑप्शन में है दोस्तों, ए ये रहा आपका ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी करना है।
तेरह का वह सबसे छोटा गुणज कौन सा है जो चार पाँच छः से विभाजित किया जाए, हर बार तीन शेष देता है। कोई बात नहीं, चार पाँच छः और सात, इससे करना है, इसका लेना है आपको एलसीएम। चलिए एलसीएम लेते हैं। एलसीएम कितना रहा, एलसीएम रहा यहाँ पर कितना, तो देखना होगा दोस्तों इसका एलसीएम 420 ठीक रहेगा दोस्तों। इसका एलसीएम कितना, 420, तो 400, जस्ट वेट, 420 के प्लस तीन। अब हमें करना क्या है, डिवाइड करना था तेरह से, तो तेरह तिया उनतालीस, तो यहाँ पर शेष भी ये बचा चार के प्लस तीन, ठीक है ना। शेष कितना बचा, चार के प्लस तीन। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। अब इसमें वैल्यू ऐसी रखनी है जो पूरी पूरी कट जाएगी, तो यहाँ पर वैल्यू कॉम्प्लिकेटेड सी रहेगी, नौ रख दीजिए, ठीक है। नौ चौक छत्तीस, तीन उनतालीस, ठीक है, नौ सही है दोस्तों आपकी। तो और संख्या आपकी बनी चार दो जीरो गुणा नौ प्लस तीन, तो इसका जब मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो गया सैंतीस अस्सी और तीन ऑलरेडी है, तो कितना बचा आपका, ये बचा आपका सैंतीस तिरासी, ठीक है ना, सैंतीस तिरासी, ये ये बचा आपका आंसर, ठीक है ना। तो यहाँ तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे है अब इस बार चार पाँच छः सात आठ, तो ये जो संख्या ली गई इस संख्या का करना क्या आपको, एलसीएम। इसका एलसीएम कितना रहेगा, इसका एलसीएम रहेगा आपका आठ सौ चालीस, ठीक है ना। इसका एलसीएम रहेगा आठ सौ चालीस। ये थोड़ा ध्यान से देखना है आपको, ठीक है ना। करना तेरह से डिवाइड है तो कैसे करोगे, आठ सौ जस्ट वेट चालीस के प्लस शेष कितना था दो, ठीक है ना। यहाँ के बाद अब आपको के की वैल्यू पुट करनी है। के की वैल्यू पहले तो डिवाइड करती है, डिवाइड करने के बाद देखते हैं शेष कितना है। शेष बचा यहाँ पे आठ, आठ के प्लस दो, तो यहाँ पे के की वैल्यू आठ तिया चौबीस, हाँ तीन रख दीजिए दोस्तों, तीन से ये तेरह से कट जाएगा, तो क्या रह जाएगा आठ चार गुना तीन प्लस दो। अच्छा आप सोच रहे हो ये वैल्यू कहाँ रख रहा हूँ, यहाँ रख रहा हूँ दोस्तों मैं, यहाँ पे इस वैल्यू में देखो आठ तिया चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, छब्बीस मिला ना। अगर देख लिया जाए तो जो छब्बीस है ये छब्बीस पूरा डिवाइड हो जाएगा तेरह से, इसलिए ये चेक करते हैं बस। तो इनकी मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये होगा पाँच दो पाँच दो जीरो प्लस के दो, तो ठीक है ये आंसर कितना मिला दो पाँच दो दो, ये आपका आंसर मिला, ठीक है ना। तो कौन सा आंसर ठीक रहा, सी ऑप्शन ठीक है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या जो चार छः आठ नौ से भाग देने पर प्रत्येक दशा में शून्य शेष देती है और तेरह से भाग देने पर सात शेष देती है। तो कहने का मतलब ये है, ठीक है ना। तो अब आपको बताना होगा इसका आंसर क्या रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कितना है हमारे पास, चार छः आठ नौ, यहाँ पे क्या रहा, इसका लेना होगा एलसीएम। एलसीएम रहा इसका सेवेंटी टू, कितना रहा सेवेंटी टू। तो शेषफल ही आपका कितना था, शेषफल आपका शून्य बचा, तो तेरह से भाग देने पर अगर तेरह से तेरह से भाग दोगे सात मिल जाएगा, तो ठीक है यही संख्या सही है दोस्तों। क्या रहा आपका आंसर, ये रहा आपका आंसर, ठीक। वह छोटी से छोटी संख्या जो इकतीस का गुणज हो पंद्रह चौबीस बत्तीस से भाग देने पर इतना इतना शेष देती हो। अलग अलग शेष से घटाना होगा पहले तो। पहले लिखो पंद्रह, फिर लिखो चौबीस, फिर लिखो बत्तीस, यहाँ से दो घटा दीजिए, यहाँ से ग्यारह, यहाँ से उन्नीस, तेरह तेरह तेरह। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका लेना होगा एलसीएम। इसका एलसीएम क्या रहेगा, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, देख लेते हैं इसका एलसीएम क्या रहेगा। इसका एलसीएम रहा दोस्तों चार सौ अस्सी, कितना रहा चार सौ अस्सी। तो संख्या क्या बनी आपकी चार सौ अस्सी के प्लस कितना बचा तेरह, माइनस करना होगा दोस्तों।
ठीक है ना। अब ऐसी संख्या क्या रखी जाए, तो वही आपको या तो डिवाइड करके देखनी है, अदरवाइज अगर डिवाइड करोगे तो शेष क्या मिलेगा, पंद्रह के माइनस के तेरह। अब डिवाइड होनी है वो इकतीस से, तो वैल्यू कितनी रखी जाए, पाँच रख दो, पाँच रखे तो ठीक हो जाएगा। के बराबर कितना रखोगे, पाँच, तो आपकी संख्या क्या रहेगी, चार सौ अस्सी गुणा पाँच माइनस तेरह, तो अड़तालीस पंचे चौबीस सौ माइनस के तेरह भी करना होगा। जब इसमें से तेरह करोगे तो मिल जाएगा तेईस सतासी। कितना मिल जाएगा, तेईस सतासी, ठीक है ना। तो तेईस सतासी है कोई ऑप्शन, ए ये रहा बी ऑप्शन, ठीक है आपका। तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, देखो तेईस की तेईस का सबसे छोटा गुणज ज्ञात कीजिए जो अट्ठारह इक्कीस चौबीस से भाग देने पर क्रम से सात दस तेरह शेष बचे। कोई प्रॉब्लम नहीं है। <coughs> सॉरी दोस्तों, अट्ठारह इक्कीस चौबीस, यहाँ पे कितना सात दस और तेरह, यहाँ पे देख लिया जाए तो कितना ग्यारह, यहाँ पर यहाँ पर ग्यारह। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो वैल्यू है हमारे पास ये वाली, इसका लेना होगा एलसीएम। इसका एलसीएम क्या रहेगा, एलसीएम रहेगा इसका पाँच सौ चार, ठीक है, पाँच सौ चार, जस्ट वेट, पाँच सौ चार के माइनस माइनस ग्यारह, ठीक है ना। तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ के बाद बस आपको करना क्या है, करना मात्र इतना है, ये तेईस से डिवाइड करना होगा, तो शेष बचेगा आपका इक्कीस बच जाएगा दोस्तों। यहाँ पे क्या रह जाएगा, इक्कीस के माइनस के ग्यारह, ठीक है। तो अब वैल्यू रख दीजिए, के की वैल्यू अगर आप छः रख दोगे तो आपका सही बच जाएगा शेष। तो चलिए, अब आप सोच रहे होंगे कहाँ पे वैल्यू रख रहा हूँ, मैं यहाँ पर रख रहा दोस्तों, यहाँ पे जो शेष बच जाता है। तो आपके पास क्या बचा, पाँच सौ चार गुना छः माइनस ग्यारह, ठीक है ना। जब यहाँ से वैल्यू घटा दोगे तो कितना हो जाएगा, तीन दो चार माइनस के ग्यारह, तो तीस तेरह आपका आंसर रहा। कितना रहा, तीस तेरह। तो कौन सा ऑप्शन ठीक है, ऑप्शन रहा ए ठीक।
तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन करना, अगले क्वेश्चन में क्या कहा, एक आदमी के पास निश्चित संख्या में छोटे बक्से हैं जिन्हें जिन्हें पार्सलों में रखना है। यदि वह तीन चार पाँच छः रखता है तो उसके पास एक बच जाता है। क्या बच जाता है? एक बच जाता है। यदि वह प्रत्येक पार्सल में सात रखता है तो उसके पास कुछ भी शेष नहीं बचता। वही है सेकंड डिवाइडर वाला है, तो आपको करना बस उसी तरीके से है। कितना है? तीन, जस्ट वेट, तीन चार पाँच छः। तो ठीक है, इसका क्या लेना है आपको? इसका लेना है LCM. तो यहाँ पे LCM अगर देख लिया जाए, LCM कितना रहेगा इसका? इसका LCM साठ रहेगा। साठ तो क्या बन गई संख्या? साठ के प्लस के, कितना शेष बचता है? एक, और डिवाइड करना है सात से, सतोटी छप्पन, तो चार के प्लस एक। अब ऐसी वैल्यू रखनी होगी, पाँच रख दीजिए। कितने रख दीजिए? पाँच। तो के की वैल्यू अगर पाँच रख देते हो, ये इक्कीस है, कट जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? साठ गुना पाँच प्लस एक, तो कितना हुआ? तीन सौ इकसठ, सॉरी तीन सौ एक दोस्तों, कितना गलत हो गया, ये हुआ तीन सौ एक आंसर आपका है। और आंसर हाँ है, तो ये रहा आपका आंसर। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, ये करते हैं। दो दी गई संख्याओं का लघुत्तम उन संख्याओं के महत्तम से छः गुना है। जैसा कहा गया वैसा करना होगा, ठीक है ना। <coughs> यदि दोनों में से छोटी संख्याएं छः हो तो दूसरी संख्या होगी छः गुना सेकंड संख्या, और में से जो है अगर x लेते हो ये हो गया सिक्स एक्स, छः से छः कैंसिल हुआ तो सेकंड एक्स बराबर कितना हो गया एक्स स्क्वायर, मतलब जो संख्या का स्क्वायर होगा वही आपकी आंसर होगी। तो आंसर मिला ये नौ, ठीक है ना। दो संख्याओं का में से और लेसे दिया गया है, पहली संख्या ये है तो दूसरी संख्या क्या होगी, तो कोई बात नहीं, इसे तो एज it is कर सकते हो। नाइन्टी सिक्स वही में से गुना लेस है बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, दूसरी संख्या एक्स है। जब आप इसे डिवाइड करोगे तो डिवाइड करने के बाद आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे डिवाइड करने के बाद ये मिल जाएगा वन फोर फोर, कितना मिल जाएगा वन फोर फोर। तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है ना, वन फोर फोर आपका आंसर रहा।
अगला क्वेश्चन करते हैं, बताना है आपको। अच्छा, वो संख्या, वो संख्या का लेस है इतना है, मैस है इतना है, तदनुसार एक संख्या दूसरी क्या हो, एज इट इज करना है आपको। तो ये तो सत्ताईस गुना बीस सात नौ बराबर वन एट नाइन गुना एक्स, ये वैल्यू इधर बटे में पहुंचा दीजिए। बटे में पहुंचाने के बाद आपको कितना मिलेगा, x equal to two nine seven है ऑप्शन, ये रहा आपका ऑप्शन। नेक्स्ट ये भी क्वेश्चन करते हैं। यदि दो अभिव्यक्तियों का लघुत्तम और महत्तम क्रम से ये दिया गया तो एक अभिव्यक्ति ये है तो दूसरी क्या, वही दूसरी संख्या निकालनी, तो दूसरी संख्या कहाँ पहुंचेगी, डिवाइड में। लिख दो आप इसे, पहली संख्या थी आपकी, अच्छा इसके फैक्टर पहले ही लिख दीजिए, यानी सेकंड संख्या अगर निकालनी है तो बटे में रहनी है, ठीक है ना। कितना था बटे में, एक्स स्क्वायर प्लस के तीन एक्स प्लस के दो, और यहाँ पर लिया गया आपको एक्स प्लस वन, और यहाँ पर कितना है एक्स स्क्वायर प्लस के छः एक्स प्लस के आठ, यहाँ पर कितना है गुना एक्स प्लस वन। तो यहाँ पर भी x plus one as it is, और यहाँ पर कितना है एक्स प्लस के चार, ठीक है, और छः आना ना, चार प्लस दो, और इसका स्क्वायर लिख दीजिए। यहाँ पर भी ऐसे फैक्टर कर दीजिए, एक्स प्लस के एक और एक्स प्लस के दो। तो जाहिर सी बात है ये वैल्यू कैंसिल और ये, तो यहाँ पर बचा आपका एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस चार। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ये पहला ही ऑप्शन ऐसा ही है, ठीक है ना। तो दूसरा एक और क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे क्या कहा गया, तीन भिन्न भिन्न संख्याओं का लघुत्तम 120 है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या है जिनका में से नहीं हो सकता। अच्छा, 120 दिया गया और ये कहा गया इनमें से कौन सी संख्याओं का में से नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो अगर देख लिया जाए, देखो में से लेसे का मतलब क्या होता है, लेसे वो संख्या है जो डिवाइड होती है, आठ से डिवाइड होगी, ठीक है, एक सौ बीस बारह से भी डिवाइड होगी, इसका भी हो सकता है, चौबीस से भी डिवाइड होगी, लेकिन दोस्तों अगर देख लिया जाए ये पैंतीस से डिवाइड नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है आपका आंसर रहेगा पैंतीस। अच्छा, अगला क्वेश्चन दिया गया, इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, दो संख्याओं का मैस है चौबीस और लेस है अन्य दो गुणनखंड ये हैं, तो उनमें से बड़ी संख्या क्या होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर पहली संख्या और दूसरी संख्या निकालना है तो मैं से का मल्टीपल होता है, मैं से गुणा तेरह और मैं से गुणा चौदह, तो ये रहा आपका आंसर। यहाँ पे क्या रही आपकी बड़ी संख्या? तेईस गुना तेईस गुना चौदह, ये आंसर, ठीक है। तो इसकी मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई देख लीजिए, ये हो जाएगा बयालीस चौदह तिया बयालीस सत्ती बत्तीस, ठीक है ना। तो ये रही तीन सौ बाईस, ये आंसर ठीक है आपका डी। एक मिनट जस्ट वेट, ये तो हो चुका ये वाला क्वेश्चन। यहाँ पर कहा गया में से तेरह और ले से इतना, तो संख्या पिछहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच की हो सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहली संख्या तो तेरह ए, दूसरी तेरह बी, में से गुना ले से, इससे से काट दीजिए, ए गुना बी बराबर क्या बचा तेरह तिया उनतालीस और फिर यहाँ से तेरह पंजे पैंसठ, यानी सात और पाँच का मल्टीपल के हिसाब से संख्या बनेगी जो इनके बीच की। तो तेरह, तो अगर देख ले तेरह पंजे पैंसठ, ये तो इनके बीच की नहीं है क्योंकि पचहत्तर ज़्यादा है, ये तेरह सत्ते इक्यानवे, ये इनके बीच की रहेगी, ठीक है ना। आंसर कौन सा रहा आपका, ये ये रहा आंसर। दो संख्याओं का योग दिया गया पाँच सौ अट्ठाईस, उनका में से कितना है तैंतीस, तदनुसार इस प्रकार कुल कितने जोड़े बताए बनाए जा सकते हैं। तो ठीक है, देख लेते हैं अभी। पहली तो है तैंतीस ए, दूसरी कितनी बनी तैंतीस बी, और बराबर कितना हुआ पाँच सौ अट्ठाईस। तैंतीस कॉमन लेने के बाद कैंसिल कर दीजिए। जब इसे तैंतीस कॉमन लेने के बाद आप कैंसिल करोगे तो यहाँ पर मिल जाएगा सोलह। तो याद रखना ये जोड़े भी ऐसे होने चाहिए दोस्तों जो सहभाज्य हों। सहभाज्य मतलब जिनका में से एक होना चाहिए। तो कितने संभव हो सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जोड़े बन सकते हैं आपके। एक तो अगर देख लिया जाए एक और पंद्रह, इनका में से एक रहेगा, और एक हो गया तीन तेरह, इनका भी में से एक रहेगा, और पाँच और ग्यारह, इनका में से भी एक रहेगा, और सात और नौ, इनका में से भी एक रहेगा। तो चार जोड़े हुए संभव दोस्तों। तो ऑप्शन ये रहा आपका। दो संख्याएं दी गई, दो संख्याओं का एलसीएम दे दिया एक सौ बीस में से सत्तर है, तो निम्न में से संख्याएं का योग हो सकता है। तो वही कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो कैसे करोगे इस क्वेश्चन को सोल्व। यहाँ पर पहली संख्या तो एलसीएम कितना, सॉरी ये दस है दोस्तों एलसीएम, तो दस एक्स गुना दस वाई बराबर दस गुना एक सौ बीस, ये आपका तरीका है, ये जीरो से जीरो, इससे जीरो से जीरो, तो एक्स वाई बराबर कितना बचा बारह, कितना बचा एक्स वाई बराबर ठीक है ना। यहाँ पर आपका मिला ये एक्स वाई बराबर कितना मिला दोस्तों, यहाँ पर बारह। तो संख्याएं का जोड़े अगर देख लिया जाए तो कौन कौन सी संख्याएं हो सकती हैं, इसके चार तिया बारह भी हो जाएगा। तो इसी पे एलसीएम के गुणा कर दो तो तीस चालीस, इन दोनों का टोटल कर दो तो कितना सत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन है, हाँ ऑप्शन है। तो अगर एक और बन सकती है, वैसे एक और बारह भी बन सकता है, पर टोटल उसका इसमें नहीं है, यानी एक से तो दस बन जाएगी, बारह से एक सौ बीस, तीस तो है नहीं, इसलिए यही आंसर ठीक है आपका। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये जी दो सम संख्याओं के में से ले से क्रम से ये हैं, तो कितने जोड़े बनाए जा सकते हैं। में से कितना है दो, तो दो ए दो बी बराबर दो गुणा चौरासी, तो दो से दो कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल, ए गुणा बी बराबर कितना हुआ बयालीस, ठीक है ना। <coughs> तो कितने जोड़े बन सकते हैं, वही मैंने क्या बताया था, सहभाज्य होने चाहिए। ये सहभाज्य कौन कौन से, एक तो छः सात, और अगर देख लिया जाए सहभाज्य छः सात है, और अगला अगर देख लिया जाए तो अगला जोड़ा क्या बन सकता है, यही ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कितना है आपका, में से कितना था दो, तो गुणा दो और ये गुणा दो प्लस ये बारह और दो चौदह, ये बना छब्बीस। तो यही ठीक है, वरना और संख्याएं जो भी बनेगी उनका टोटल ज़्यादा होगा और वो इसमें नहीं आ पाएगी, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या कहा गया, दो संख्याओं का गुणनफल दे रखा, में से ये है तो बताना है आपको उन संख्याओं के कितने जोड़े हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहली संख्या कितनी होगी, जस्ट वेट, बारह एक्स, दूसरी हुई बारह वाई, और बराबर कितना हुआ यहाँ पे, तो बराबर हुआ यहाँ पे देख लीजिए, एक मिनट, ये तो क्वेश्चन हो चुका दोस्तों, ये है क्वेश्चन बारह ए गुणा बारह बी बराबर कितना रहा इक्कीस साठ, कितना है ये इक्कीस साठ। तो एक्स सॉरी ए बी बराबर कितना मिला यहाँ पर, मिला पंद्रह। अगर ये पंद्रह है तो एक तो जोड़ा आपका एक पंद्रह ही हो जाएगा और दूसरा जोड़ा हो जाएगा तीन पाँच। तो ठीक है, गुणा करने के बाद पाँच, तो कितने संभव जोड़े हैं, दो जोड़े संभव हैं। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन भी करना है, दो धनात्मक पूर्णांकों का लय से बड़ी संख्या का दुगना है, लय से कैसा है, बड़ी संख्या का दुगना है, और छोटी संख्याओं और दोनों पूर्णांकों का में से का अंतर चार है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर है छोटी संख्या होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये तकरीबन आज का आखिरी क्वेश्चन भी होने वाला है दोस्तों, ठीक है ना। तो लेस है तो आपकी छोटी बड़ी संख्या अगर x है, छोटी संख्या आपकी y है, बड़ी संख्या क्या है आपकी एक्स, छोटी संख्या होगी वाई, तो बराबर कितना दो एक्स, यहाँ कितना वाई माइनस के चार, तो यहाँ से एक्स से एक्स कटा तो वाई बराबर कितना हो गया दो वाई माइनस के आठ, तो यहाँ पर वाई बराबर कितना मिला आठ, तो छोटी संख्या होगी आठ आपकी। तो इसी के साथ एक आवश्यक सूचना है दोस्तों। आवश्यक सूचना ये है कि हमारे इसी चैनल पर आपको करंट अफेयर्स भी की क्लास भी प्रोवाइड करा दी जाती है। करंट अफेयर्स हिंदी में भी है और इंग्लिश में। हिंदी की चार ए एम मॉर्निंग में स्टार्ट हो जाती है और ये पाँच ए एम से है, ठीक है ना। और सबसे बेनिफिट ये है दोस्तों, ये शॉर्ट वीडियो जो है, कैसी है, शॉर्ट वीडियो है। शॉर्ट वीडियोज का बेनिफिट ये हुआ कि ये सिर्फ एक मिनट की क्लास है। एक मिनट का मतलब एक मिनट दीजिए आप हमें और करंट अफेयर तैयार, जितने भी आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन बन सकते हैं वो यहाँ पर तैयार हो जाएंगे। तो इसी के साथ दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching.